सर फ्यूचर्स डाउ के जो सुबह से कुछ भी करने के मूड में नहीं है, दो पॉइंट ऊपर इस समय डाउ फ्यूचर्स है, पांच पॉइंट ऊपर नैस्डैक फ्यूचर्स है, तो बहुत ही सीमित दायरे में एकदम फ्लैट कारोबार है। एशिया में आज अच्छा कारोबार था सर, जापान एक परसेंट ऊपर था, हांगकांग सवा परसेंट ऊपर था, बाकी एशिया के मार्केट्स भी आपको आधे परसेंट तक ऊपर दिखे हैं, तो एशिया आज मजबूत रहा है। यूरोप थोड़ा मिला जुला ट्रेड कर रहा है बट माइल्ड पॉजिटिव ही है, कुछ ज्यादा खराबी नहीं है। कच्चा तेल स्टेबल है, रुपया बस थोड़ा पंद्रह पैसे कमजोर है, अदरवाइज बाकी ग्लोबल संकेत तो ठीक है, फ्लैट है, स्टेबल है। हमें क्या करना है सर?
इंतजार तीन बजे तक अठारह हजार तीन सौ पच्चीस का।
इंतजार
अगर तीन बजे के पहले आप अठारह तीन सौ पच्चीस पार करके टिक जाएं तो फ्रेश खरीदारी कीजिए Nifty में आज।
अच्छा,
हाँ, अठारह तीन सौ पच्चीस आज का हाई पार करके अगर टिक जाए आप तीन बजे के पहले पहले निकल जाए और खरीदारी कीजिए अठारह चार सौ चार सौ पचास तक के टारगेट के लिए, जो कि अठारह तीन सौ नब्बे होता है। दस पॉइंट एडजस्टमेंट मैं जानता हूँ आप कर लेंगे खुद।
उतना तो
अठारह तीन सौ नब्बे है तो अठारह चार सौ चार सौ पचास के टारगेट के लिए आज और कल तक आने के लिए आपको फ्रेश खरीदारी की करनी चाहिए। और अगर ऐसा ना हुआ तो, तो अठारह हजार दो सौ पैंसठ के आसपास आए तो फ्रेश खरीदारी कीजिए। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, अठारह हजार तीन सौ के पुट पर अठासी लाख शेयर्स हैं, चौवन लाख शेयर आज ही जुड़े हैं। अठारह तीन सौ के कॉल राइटर्स एक करोड़ बीस लाख शेयर है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है जो हल्की फुल्की रुकावट का काम करे। तो कायदे से अगर मार्केट को रुकना अटकना है तो अठारह तीन सौ, तीन सौ पच्चीस को पार नहीं करना चाहिए, इसके नीचे क्लोज होना चाहिए आज। लेकिन अगर अच्छी खरीदारी, अब ये शॉर्ट कवरिंग से नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा तो फ्रेश खरीदारी से बढ़ेगा। और अगर अच्छी फ्रेश खरीदारी आ जाए अठारह तीन सौ पच्चीस पार कर ले तो फिर फ्रेश और बढ़िया और नई तेजी करनी चाहिए, ये Nifty में संकेत आएगा। क्योंकि अठारह तीन सौ पंद्रह के ऊपर दीप हम निकल कर टिक नहीं पा रहे। आज पहली बार दिन के दौरान अठारह तीन सौ पच्चीस पहुंचे, वहां से लुढ़क के नीचे जरूर आए, लुढ़के तो नहीं कहूंगा, थोड़े से नीचे आए। तो अगर आप क्लोजिंग में कॉन्फिडेंस बढ़ाकर अठारह तीन सौ पच्चीस पार करें मंथली एक्सपायरी के हफ्ते में, तो ये आपके लिए तेजी का फ्रेश संकेत देगा। तो या तो वहां ले लीजिए पच्चीस पॉइंट ऊपर निकलने पर, या पैंतीस पॉइंट नीचे आने पर ले लीजिए। और अठारह तीन सौ, अठारह दो सौ पैंसठ, अठारह दो सौ पंद्रह, दो लेवल है जहां पे आपको खरीदारी करनी चाहिए। अठारह दो सौ के नीचे आप बंद नहीं होंगे, ये इत्मीनान रखें, क्योंकि डेढ़ करोड़ शेयर का ओपन इंटरेस्ट वहां पर बना हुआ है। तो क्लियर आपके लिए, नीचे आपको सौ पॉइंट से ज्यादा की रिस्क नहीं है। पच्चीस पॉइंट ऊपर निकलते फ्रेश ब्रेकआउट, जहां से पचहत्तर से डेढ़ सौ पॉइंट तक का अपसाइड आपको मिलेगा। क्लियर है?
ठीक है।
अब आइए बैंक Nifty, चौवालीस हजार Make Or Break लेवल है।
bank Nifty
और आज जो डेटा जैसे Nifty में अठारह तीन सौ का लेवल इंपॉर्टेंट है, बैंक निफ्टी में चौवालीस हजार का इंपॉर्टेंट है। चौवालीस हजार के कॉल्स पर अठहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, हाईएस्ट दबाकर कॉल राइटिंग हुई पड़ी है, इसलिए अपसाइड लिमिटेड है। बैंक अब आज थोड़ी बैक सीट, बैक सीट ले रहे हैं। तीन बजे तक जो लेवल इंपॉर्टेंट है वो है तैंतालीस हजार आठ सौ का।
हम्म
तैंतालीस हजार आठ सौ के ऊपर टिकना जरूरी है। अगर टिक भी गए तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत भाग जाएंगे।
राइट,
तैंतालीस आठ सौ से चौवालीस हजार दो सौ पॉइंट की रेंज में फुल सप्लाई है दीप, जितनी चाहिए सप्लाई, जितनी चाहिए सप्लाई है।
सब ठीक है,
सो आप ऊपर चौवालीस हजार के ऊपर नहीं जाएंगे, बंद नहीं होंगे, ये बात पक्की है।
नीचे आपका जो सपोर्ट आएगा वो तैंतालीस पाँच सौ से तैंतालीस छः सौ की रेंज में आएगा, तो वहां पर आने पर आपको खरीदारी करनी है, तैंतालीस पाँच सौ के आसपास खरीदारी करनी है और तैंतालीस आठ सौ से तैंतालीस नौ सौ से चौवालीस हज़ार की रेंज में प्रॉफिट बुक करनी है। आज सुबह भी हमने एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए कहा था कि अगर आप बेचना चाहें, मेरी राय नहीं, लेकिन अगर आप बेचना चाहें तो चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार एक सौ पचास, चौवालीस हज़ार पच्चीस का हाई बनाए, ये एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए।
तो आप यस याद है सर।
वो एकदम रेंज के हायर एंड पर रिस्क पूरी होती है, तो जो स्किल ट्रेडर्स जो कर सकते हैं वो करें और वो आपको प्रॉफिट दे भी रहा है। तो ओवरऑल बैंक निफ्टी तैंतालीस पाँच सौ के आसपास लेने का सोचें, चौवालीस हज़ार के आसपास देने का सोचें, ये आपकी रेंज है।